तो फाइनली आप लोगों के समस्त में BA 2nd year या फिर आप लोग बोलते हैं ba 4th semester, BA chaturth semester education यानी शिक्षा शास्त्र का पूरा का पूरा मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर लेकर आ चुका हूं, जो कि इसी वर्ष 2023 का है। अगर आप सभी की परीक्षा आने वाले दिनों में है शिक्षा शास्त्र यानी education की, तो आपके लिए वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो से आपको आइडिया लगेगा कि प्रश्न पत्र यानी क्वेश्चन प्रकार, जो क्वेश्चन पेपर होता है वो किस प्रकार का आता है, उसमें किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और आपके परीक्षा में कौन-कौन से प्रश्न आने के चांस हैं इस मॉडल पेपर से, वो भी हम आपको बताएंगे और लगभग प्रश्न का उत्तर भी बताएंगे। तो कुल मिला के वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है यदि आपकी परीक्षा है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते बिना देरी किए, और आपका अपना ही चैनल है, आप सभी को मालूम है, जो कि आपको समय रहते सारी आपको तैयारी एग्जाम से रिलेटेड आपको कराता रहता है और आपको सारी अपडेट्स भी देते हैं। और जो आप ध्यान से सुन लीजिएगा एक बात ज़रूर आप लोग, ये प्रश्न पत्र का नाम है, ठीक है। अगर ये प्रश्न पत्र का नाम है तभी आप लोगों के लिए वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कहने का मतलब ये है, तो इसका मतलब ये हुआ, ध्यान से सुनिएगा कि साइकोलॉजिकल, ठीक है, साइकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव्स ऑफ education, ठीक है, मानव वैज्ञानिक दृष्टिकोण, मतलब कि शिक्षा जो हो, मतलब कि कहने का मतलब ये है कि जो आपका ये मनोवैज्ञानिक, कहने का मतलब ये आप लोग समझ रहे हैं ना कि शिक्षा के मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण, ये प्रश्न पत्र का नाम है। ध्यान रखेंगे यही मेन है, अगर ये है तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि सारे प्रश्न इसी से जुड़े आएंगे, ठीक है। तो अति लघुत्तरीय क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आप पूरा का पूरा पैटर्न यहाँ पर देख सकते हैं। ये प्रश्न पत्र हम आपको दे भी देंगे, कैसे देंगे ये आपको बताएंगे हम, लेकिन उसके लिए थोड़ा वेट करना होगा आप सभी को। चलिए शुरू करते हैं। तो पहले प्रश्न का आपको उत्तर लिखना है कि शिक्षा मनोविज्ञान वह विज्ञान है जो शिक्षा की समस्याओं का विवेचन, विश्लेषण एवं समाधान करता है, ठीक है। शिक्षा मनोविज्ञान से कभी पृथक नहीं रही। मनोविज्ञान चाहे दर्शन के रूप में कह, ठीक है, मनोविज्ञान चाहे दर्शन के रूप में रहा हो, उसने शिक्षा के माध्यम से व्यक्ति का विकास, डेवलपमेंट जिसे आप लोग बोलते हैं, ठीक है, विकास करने में सहायता की है, सहायक रही है, ठीक है। तो इस प्रकार आप शिक्षा मनोविज्ञान का अर्थ लिखेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, जब भी आपका एग्जाम होगा तभी प्रश्न आने की पूरी उम्मीद है, तैयार कर लीजिएगा। अगला प्रश्न कह रहा है भाषा विकास के चरण लिखिए, यानी कि write the stuff of language development. तो फिलहाल ये इतना महत्वपूर्ण नहीं, कभी आता कभी नहीं आता, फिर भी हम आपको बता दे रहे हैं। इसका आपको मुख्य चरण लिख लेंगे, जैसे कि शब्दों का पहला संयोजन हो गया, दूसरा हो गया उन्नत भाषा के विकास, तीसरा हो गया होलोफ्रेसिकी, ठीक है, होलो फ्रेसिको अवधि इत्यादि कुछ चरण होते हैं। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं।
अगला प्रश्न है कि निरीक्षण विधि के गुणों, ये महत्वपूर्ण, इसको आपको जरूर तैयार कर लेना है। निरीक्षण विधि के गुण के बारे में जान लेते हैं, ठीक है। तो निरीक्षण विधि के माध्यम से छात्रों में तर्क शक्ति का विकास होता है। एक जो निरीक्षण विधि होती है, इससे जो स्टूडेंट्स होते हैं, छात्र और छात्राएं होती हैं, उनके तर्क शक्ति का विकास होता है, ठीक है। किस चीज़ का? तर्क शक्ति का विकास होता है। छात्र किसी भी घटना के व्यापक एवं गहन निरीक्षण के बाद उस घटना के संदर्भ में विविध प्रकार के तर्क करने लगता है। इससे एक और उसकी तर्क शक्ति का विकास होता है, ठीक है। तो आप कुछ इस प्रकार इसका उत्तर लिखेंगे। हालांकि पचासी शब्दों में उत्तर लिखना है, अति लघु उत्तर टाइप का क्वेश्चन है, दो नंबर मिलेंगे, ठीक है। लेकिन जिस भी प्रश्न का उत्तर आप पढ़ेंगे अपने अनुसार डिटेल में पढ़ेंगे, क्योंकि ये प्रश्न आपकी अति लघु उत्तरीय, लघु उत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय किसी में भी पूछा जा सकता है, ठीक है। अगला प्रश्न कह रहा है कि शिक्षण एवं अधिगम में समानताएं लिखिए। तो इसका उत्तर आपको लिखना है कि शिक्षण नए ज्ञान देने की प्रक्रिया है। शिक्षण जो है वो क्या है? वो नया ज्ञान देने की प्रक्रिया है। और जो अधिगम है ना, वो नए ज्ञान को ग्रहण करने की प्रक्रिया है। ये ज्ञान देने की प्रक्रिया है और ये ज्ञान ग्रहण करने यानी स्टोर करने की प्रक्रिया है, ठीक है। तो एक, ठीक है, प्रक्रिया है। एक प्रत्यय का कार्य ज्ञान देना, जबकि दूसरे का कार्य ज्ञान को प्राप्त करना। लेकिन ये दोनों कार्य तभी संभव हो सकते हैं जब ये दोनों क्रियाशील हों, इसलिए दोनों में परस्पर नज़दीकी का संबंध है, ठीक है। इस प्रकार आप इसका उत्तर लिखेंगे, महत्वपूर्ण ये भी है, ठीक है, एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन महत्वपूर्ण है कि अनुबंध का अर्थ लिखिए या अनुबंध किसे कहते हैं, सभी प्रश्न पूछा जा सकता है परीक्षा में, ठीक है। तो आपको उत्तर लिखना है कि अनुबंध शब्द का अर्थ होता है बंध या, ठीक है, सातत्य अथवा संबंध जोड़ने वाला। व्याकरण में एक संकेतक अक्षर जो किसी शब्द के स्वर या विभक्ति में किसी विशेषता का घोतक हो, जिसके साथ वह जुड़ा हो, किसी वर्ण या वर्ण समूह को भी अनुबंध कहा जाता है या फिर कहा गया है, किंतु प्रयोग में समय लुप्त हो जाता है। तो इन सभी प्रश्नों का उत्तर मैं आपको थोड़ा तो एक्सप्लेन करके समझा दे रहा हूँ, लेकिन उत्तर आप लोगों के समझ रहेगा तो आपको ज़्यादा समझने में, ठीक है, अच्छा लगेगा और आपको समझ में भी आएगा। इसलिए आप इन सभी प्रश्नों का उत्तर क्वेश्चन बैंक, इंटरनेट, गूगल पे सर्च करके ज़रूर पढ़ेंगे, जो जो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानसिक स्वास्थ्य के उद्देश्य बताइए, ठीक है। तो इसका आपको उत्तर लिख लेना है कुछ इस प्रकार कि ध्यान सुनिएगा कि मानसिक स्वास्थ्य विज्ञान का उद्देश्य ऐसे साधनों को एकत्र करना है जिससे साधारण मानसिक रोगों को नियंत्रित किया जा सके। ठीक है, प्रत्येक व्यक्ति को सामंजस्यपूर्ण और सुखी जीवन व्यतीत करने में सहायता देना है, ये भी उद्देश्य है। ठीक है, मानसिक तनाव और चिंताओं से मुक्ति दिलाने में सहायता देना है, ये भी उद्देश्य है। तो बहुत सारे उद्देश्य हैं, आप इसका उत्तर अपने क्वेश्चन में या फिर इंटरनेट गूगल पे ढूंढ के पढ़ लेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि समायोजन का अर्थ बताइए। ठीक है, तो समायोजन का मतलब हम आपको बता रहे हैं, ठीक है, मनोविज्ञान में परस्पर विरोधी आवश्यकताओं को संतुलित करने की व्यवहार संबंधी जो प्रक्रिया होती है उसको हम समायोजन या फिर एडजस्टमेंट कहते हैं। इसी प्रकार पर्यावरण की कठिनाइयों एवं बाधाओं को ध्यान में रखते हुए व्यवहार में जो परिवर्तन किए जाते हैं उन्हें समायोजन कहते हैं। तो आपको इस प्रकार को इसका उत्तर लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान से सुनेंगे, लिखा है कि विशिष्ट बालकों से आप क्या समझते हैं। विशिष्ट बालक क्या होते हैं, चलिए जान लेते हैं आज इसके बारे में भी। तो एक प्रोफेसर हमारे विद्वान हैं जिनका नाम है क्रूसैंक। ठीक है, तो इन्होंने विशिष्ट बालकों के बारे में इस प्रकार कुछ कहा है कि एक विशिष्ट बालक वह है जो शारीरिक, बौद्धिक, संवेगात्मक एवं सामाजिक रूप सामान्य बुद्धि एवं विकास की दृष्टि से इतने आस्तिक विचलित होते हैं कि नियमित कक्षा कार्यक्रमों से लाभ, ठीक है, लाभान्वित नहीं हो सकते तथा तथा जिसे विद्यालय में विशेष देख रेख की आवश्यकता होती है उसे विशिष्ट बालक कहते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार आप कुछ इसका उत्तर लिखेंगे। महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन है आपके परीक्षा के लिए। अगला प्रश्न है कि अस्मृति का अर्थ बताइए या फिर अस्मृति की परिभाषा दीजिए। ठीक है, इसके बारे में जान लेते हैं। तो ध्यान रखेंगे, जब व्यक्ति किसी वस्तु, किसी पदार्थ अथवा स्थान को देखता है, किसी पदार्थ को या फिर किसी वस्तु को या स्थान को देखता है, तो उस वस्तु, पदार्थ अथवा स्थान की प्रतिमा, यानी कि जो उसकी परछाई है, जो उसका एक प्रकार से प्रतिमा जो दिखती है जो आपके सामने, वो आ, वो आपके मस्तिष्क में बन जाती है। यानी कि मान लीजिए आपने कभी ताजमहल, आपने ताजमहल देखा, उसके बाद आप दो दिन बाद घर आएंगे, तो घर आएंगे तो आप लोग इमेजिन करेंगे कि हमने ताजमहल देखा था, तो आपके नज़र मतलब कि अपने आप में सोचेंगे तो आपको आपके नज़र के सामने आपको ये दिखेगा ताजमहल है। ठीक है, सोचेंगे तो तो वो कुछ चीज़ें होती हैं जो छप जाती हैं। ठीक है, तो उसे ही बोला जाता है स्मृति या फिर मेमोरी। ठीक है, इन्हीं संचित चिन्हों अथवा पूर्व समय में सीखी हुई बातों को याद करना ही स्मृति कहलाता है, फिर कहते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि अधिगम से आप क्या समझते हैं, ठीक है, किससे? अधिगम से। तो इसका उत्तर लिखना है कि सीखना या फिर अधिगम दोनों एक ही हैं, ठीक है, लर्निंग जिसको बोलते हैं। एक व्यापक सतत एवं जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है क्या अधिगम, ठीक है। मनुष्य जन्म के उपरांत ही सीखना प्रारंभ कर देता है, जीवन भर कुछ ना कुछ सीखता रहता है। धीरे धीरे वह अपने वातावरण से समायोजित करने का प्रयत्न करता है। इस समायोजन के दौरान वह अपने अनुभवों, एक्सपीरियंस जो होता है, ठीक है, उससे अधिक लाभ उठाने का प्रयास करता है। यानी कि ज़िंदगी में जो इंसान जब बचपन से उसका जो स्टेप है वो बढ़ता है, जीवन बढ़ता है, उम्र बढ़ती है, तो वो कुछ ना कुछ जीवन अपने सीखता है और वही सीखते सीखते वो अनुभव यानी कि वो अनुभवी हो जाता है, एक्सपीरियंस वाला हो जाता है। तो उसी एक्सपीरियंस के बल से वो अधिक लाभ उठाने का प्रयास करता है, ठीक है। तो इस प्रकार कुछ अधिगम के बारे में आपको लिखना है, महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी आपकी एग्जाम के लिए, ठीक है। तो इस प्रकार समाप्त होते हैं अति लघु, ठीक है, अति लघु टाइप के क्वेश्चन। अब हम बढ़ेंगे लघु टाइप के क्वेश्चन, जिनका उत्तर आपको करीब करीब 200 शब्दों में देना होगा। प्रत्येक प्रश्न के लिए आपको कितने नंबर मिलेंगे? 7 नंबर मिलने वाले, ठीक है। तो सबसे पहला ही प्रश्न है कि शिक्षा एवं मनोविज्ञान में संबंध बताइए। बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है, जब भी आपकी परीक्षा होगी तो ये प्रश्न आएगा ही आएगा, 100% श्योर है, ठीक है। ध्यान से सुन लीजिएगा, इसका उत्तर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि शारीरिक थकान के लक्षण। बहुत ही कॉमन और जनरली प्रश्न है और आपको इसके बारे में मालूम होगा। तो थकान के बहुत सारे लक्षण हैं, जैसे कि नंबर 1 पे आप लोग लिख सकते हैं कामकाज से जुड़ा, ठीक है। दूसरा मानसिक तनाव, अगर आपका मानसिक तनाव रहेगा, आप लोग कुछ स्ट्रेस लेंगे, कुछ ज़्यादा सोचेंगे तो आपको शरीर में थकान महसूस होगी, ठीक है। और मान लीजिए कि आप कम नींद ले रहे हैं तब भी आपको शरीर में थकान, ठीक है, महसूस होगा, ठीक है। और कमजोरी आपको महसूस होगी, ठीक है। तो ये सब सा, सारी चीज़ें लक्षण हैं किसके? शारीरिक थकान के, यानी शरीर के थकान, आपके पूरी नींद नहीं हो पाती तब भी आपको थकान की महसूस होगी, ठीक है। डायबिटीज़ है तब भी आपको थकान की महसूस होगी, ठीक है। और आपको मानसिक तनाव है तब भी थकान महसूस होगा। तो इस कुछ इस प्रकार के जो कुछ लक्षण हैं जिनसे थकान महसूस होता है, जो कि आप अच्छे लिख लेंगे, मुझे भरोसा है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के समझते हैं कि अधिगम स्थानांतरण के प्रकार लिखिए। बहुत ही हाई लेवल का जर्नली और कॉमन क्वेश्चन है। अधिगम जिसको लर्निंग या सीखना बोलते हैं, ये प्रश्न परीक्षा में आएगा। दो प्रश्न करीब करीब अधिगम से जुड़े देखने को मिल सकते हैं आपकी परीक्षा में, तो तैयार कर लीजिएगा अच्छे से इसका उत्तर, ठीक है। तर्क के सोपान, ये इतना महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन आपके पास समय तो पढ़ सकते हैं, अदरवाइज इग्नोर भी कर सकते हैं। कल्पना के प्रकार, ये भी इतना महत्वपूर्ण है, आपके पास समय है तो पढ़ सकते हैं, अदरवाइज इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है।
अगला प्रश्न आपके समझते है कि प्रतिभाशाली बालकों की विशेषताएं बताइए, महत्वपूर्ण है, आ जाता है परीक्षा में। तो प्रतिभाशाली अभी मैंने आपको विशिष्ट बालकों के बारे में बताया था। अब यहाँ पर प्रश्न पूछ रहा है कि प्रतिभा, प्रतिभाशाली जो बालक होते हैं उनके बारे में लिखना महत्वपूर्ण प्रश्न है एग्जाम के नज़रिए से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि समायोजन के लक्षण बताइए। तो भाई आपको समायोजन के बारे में आपको पढ़ लेना और उसके लक्षण तैयार कर लेना है। महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी, समायोजन से जुड़ा प्रश्न आपकी परीक्षा में जरूर आएगा, चाहे एक आए चाहे दो आएगा, आएगा जरूर, ठीक है। और अगला क्वेश्चन है कि मंद बुद्धिता के कारण, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं, आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। आपके पास समय है तो बेशक पढ़ें, अदरवाइज इग्नोर कर सकते हैं इसका उत्तर। अब हम बढ़ेंगे दीर्घ उत्तरीय टाइप के क्वेश्चन की ओर, जिनका उत्तर आपको 500 शब्दों में देना है। इसके लिए आपको प्रति प्रश्न के उत्तर देने पे आपको 10 नंबर मिलेंगे। तो पहला ही प्रश्न है कि शिक्षा मनोविज्ञान की परिभाषा दीजिए, जिसकी परिभाषा मैंने आपको अति लघु उत्तर यानी अभी ऊपर क्वेश्चन था उसमें दे रखा है। और शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति का विस्तार पूर्वक वर्णन कीजिए, इसके बारे में पढ़ लेंगे तो आपके करीब 10 नंबर, ये 5 नंबर हो, 15 नंबर से 20, 15 नंबर तो आपके पक्के हो जाएंगे सिर्फ और सिर्फ एक प्रश्न का उत्तर तैयार करने पे, ठीक है, क्योंकि ये आपको दो जगह प्रश्न दिखेगा, ठीक है। ध्यान रखेंगे, बहुत ही जनरली कॉमन क्वेश्चन, कुछ पढ़ें या ना पढ़ें, इस प्रश्न का उत्तर जरूर तैयार करेंगे आप सभी, ठीक है, वो भी डिटेल में। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि अभिवृद्धि एवं विकास को परिभाषित कीजिए। अभिवृद्धि एवं विकास के सिद्धांत का महत्वपूर्ण, ठीक है, विकास के सिद्धांत लिखिए, महत्वपूर्ण नहीं, इग्नोर कर सकते हैं आप लोग, ठीक है। अधिगम को प्रभावित करने वाले कारक का विस्तार से वर्णन कीजिए। अधिगम के बारे में पढ़ लेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है, आएगा जरूर, ठीक है। अगला प्रश्न है कि वैयक्तिक विभिन्नता के प्रकार, ये इतना महत्वपूर्ण है, इसे इग्नोर कर लेंगे, ठीक है। तो जितने भी क्वेश्चन मैंने इस मॉडल पेपर क्वेश्चन पेपर में बताए हैं, इन सभी का उत्तर अगर आप अच्छे से तैयार कर देते हैं तो गारंटी मैं आपको पूरा भरोसा दिला रहा हूँ, यदि आपका पेपर 100 नंबर का होता तो आप कम से कम 40 से 50 नंबर सिर्फ और सिर्फ इसी वीडियो, मतलब कि इसी क्वेश्चन पेपर से आपकी परीक्षा में आने वाले हैं, ठीक है। बाकी के पचास प्रश्न, पचास परसेंट के जो क्वेश्चन है वो आप अपने क्वेश्चन बैंक इंटरनेट गूगल से सर्च कर लीजिएगा, फिर हमारी और भी वीडियो देख सकते हैं। और संग्राम वीडियो जल्दी ही आने वाली है, महासंग्राम, उसमें सारा क्लियर करेंगे हम। और मिलते हैं एक और नए वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।